इस वीडियो में हम प्रमेय 6.8 को हल करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही आसान है। एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। अगर आपको कुछ ध्यान आ रहा हो, ये है हमारी पाइथागोरस थ्योरम। क्या कहता है? एक समकोण त्रिभुज में, इसका मतलब हम एक समकोण त्रिभुज दी हुई है, ये लीजिए, ये हमने समकोण त्रिभुज ले ली ए बी और सी, जिसमें बी हमारा क्या है, 90 डिग्री। कर्ण का वर्ग ए सी स्क्वायर बराबर अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर A B square plus B C square हमने सिद्ध करना है। देखिए फिर हमें दिया क्या है, पहले दिया है त्रिभुज ए बी सी में कोण बी बराबर 90 डिग्री, सिर्फ ये दिया है एक समकोण त्रिभुज, ठीक है, बी हमने 90 डिग्री का मान लिया। हमें सिद्ध करना है, सिद्ध क्या करना है हमने कि A B square plus B C square बराबर है ए सी स्क्वायर, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बराबर है ए सी स्क्वायर। हम अपनी तरफ से इसमें रचना करते हैं। हमने रचना क्या की, बी से ए सी के ऊपर हमने परपेंडिकुलर ड्रा कर लिया 90 डिग्री का, ठीक है, कौन हो गया ये, हमने क्या किया, B D perpendicular A C की रचना की, परपेंडिकुलर डाल लिया हमने इसके ऊपर। अब देखिए उपपत्ति, मैंने क्या किया, अब यहां पे दो त्रिभुजें बन गई। मैंने पहले त्रिभुज ए बी सी और ए बी डी ले ली मैंने। त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ए बी डी में, A B C A B D में कोण ए क्या है, कॉमन है, कोण ए बराबर है कोण ए, ये हमारा उभयनिष्ठ कॉमन है, ठीक है। दूसरा, यहां पे तो कोण बी 90 डिग्री का है, ए बी सी ये, और इस त्रिभुज में ए डी बी 90 का है, तो यहां पे कोण ए डी बी प्रत्येक कितने का हो गया, 90 डिग्री का। तो ये हमारा कोण कोण समरूपता से, एंगल एंगल सिमिलैरिटी, समरूपता से त्रिभुज ए बी सी समरूप हो गई त्रिभुज ए बी डी के, हो गया समरूप। अगर ये त्रिभुज समरूप हैं, सिमिलर हैं, तो इनकी भुजाएं क्या होंगी, समानुपाती होंगी। इसलिए क्या हो गया, सॉरी ए डी बी, यहाँ पे हम ए डी बी लेंगे, ए बी डी नहीं, ए डी बी। तो क्या हो जाएगा ए बी, क्योंकि यहाँ पे बी नब्बे डिग्री का था और यहाँ पे कौन सा होगा, डी नब्बे डिग्री का होगा। इनका चयन हमने बहुत अच्छे से करना है। तो A B C, sorry A B बटे ए डी, अगर ये समरूप हैं तो इनकी भुजाएं आनुपातिक होंगी। ए बी बटे ए डी किसके बराबर, ए सी बटा ए बी, ए बी बटे ए डी बराबर ए सी बटे ए बी। इनको अगर मैं आर पार गुणा कर दूं तो A B into A B क्या बन जाएगा, ए बी स्क्वायर, और ये किसके बराबर हो जाएगा, A C into A D, A C into A D. ये समीकरण नंबर मैंने क्या कर ली, एक मान ली। ठीक है, इसी प्रकार हम त्रिभुज ए बी सी और बी डी सी लेते हैं। त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज बी डी सी में ये लिया हमने। अब यहाँ पे कौन सा कोण, ए बी सी और बी डी सी में कोण सी कॉमन ले लिया, तो कोण सी बराबर है कोण सी, इसको हम लिखेंगे उभयनिष्ठ हो गया। इसमें कोण ए बी सी नब्बे का है और इसमें बी डी सी नब्बे का है। कोण बी डी सी प्रत्येक कितने डिग्री के हो गए, नब्बे डिग्री के। तो ये दोनों भी क्या हो गए, कोण कोण समरूपता से, कोण कोण समरूपता से ये त्रिभुजें, यहां पे लिख रहा हूं मैं, त्रिभुज ए बी सी समरूप हो गई त्रिभुज बी डी सी के। और अगर ये त्रिभुजें समरूप हैं तो इनकी भुजाएं क्या होंगी, समानुपाती होंगी, रेशो में होंगी। मतलब हमारे पास क्या हो गया, A B upon B C ले लें पहले यहाँ पे, B C upon D C, B C upon D C is equal to A C upon B C. देखिए हमने चयन ऐसे करना है, हमें ए बी स्क्वायर, यहाँ से मेरा ए बी स्क्वायर आया था, यहाँ पे मुझे बी सी स्क्वायर लेना है, तो B C upon D C और यहाँ से भी बी सी, तो इसलिए हमने ए सी अपॉन क्या कर दिया, बी सी। इनका चयन हमने ध्यान से करना है। अब यहाँ पे भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, बी सी को बी सी से गुणा करोगे तो क्या बन जाएगा, B C square is equal to A C into D C. ये हमारी समीकरण नंबर क्या हो गई, दो हो गई।
यहाँ पे समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर दो, एक और दो को जोड़ दीजिए, समीकरण नंबर एक प्लस समीकरण नंबर दो, left hand side left hand side जोड़ देते हैं हम, क्या बनेगा A B square plus B C square. Right hand side क्या है यहाँ पे, A C into A D plus A C into A D plus A C into D C, ये हो गया एक रकम, ये एक रकम की, दोनों में क्या कॉमन है, ए सी कॉमन है, तो मैंने ए सी कॉमन लिया, यहाँ पे क्या बचा A D plus A C बाहर आ गया, यहाँ पे क्या बचा डी सी। अब ध्यान से दें, A D plus D C क्या बनेगा, A D plus D C पूरी वैल्यू क्या बन जाएगी, ए सी बन जाएगी, तो ए सी इंटू ए सी हो गया, ए सी इंटू ए सी क्या बन जाएगा, ए सी स्क्वायर। यहाँ पे हमारे पास क्या था, A B square plus B C square is equal to A C square, यही हमने सिद्ध करना था, इति सिद्धम। तो देखा आपने, हमने कितनी आसानी से इस पाइथागोरस, इसको हम बोलते हैं पाइथागोरस प्रमेय, पीटी, पाइथागोरस Theorem, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके आगे लाइफ में बहुत ही ज़्यादा यूज होने वाली है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी और आपके बोर्ड एग्जाम्स में भी इसका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान है। इसको ध्यान से करें, अच्छे से समझें। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले प्रश्न के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।